चलो स्टार्ट करें। तो आज हम पढ़ेंगे Biological Classification के बारे में। ये आपके इलेवेंथ का सेकेंड चैप्टर है Biological Classification. पहले इस वर्ड का मतलब समझ लेते हैं, फिर हम देखेंगे इसका क्लासिफिकेशन कैसे किया गया था। ठीक है, पहले एक ओवरऑल आइडिया ले लेते हैं हम क्लासिफिकेशन के बारे में और ये उस पूरे चैप्टर के बारे में जो जो चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, राइट। उसके बाद हम सारी चीज़ें वन बाय वन करके समझेंगे। ओके, सबसे पहली बात, अगर मैं अगर मैं कहूँ क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन को हिंदी में कहते हैं वर्गीकरण, यानी कि कई सारे वर्ग में डिवाइड करना, ठीक है, कई सारे जगह डिवाइड करना, ठीक है, कई सारे क्लास में या अलग अलग आपको देखने को मिलेगा, उसमें डिवाइड करना, ठीक है। हम Biological Classification करते क्यों हैं? देखो, बायोलॉजिकल मतलब किसी भी लाइफ का जो भी आप ऑर्गेनिज्म देख रहे हो उससे रिलेटेड हम क्या करने वाले हैं, क्लासिफिकेशन करने वाले हैं। कोई भी आप ऑर्गेनिज्म अपने आसपास देख रहे हो, बहुत तरह के आपको जीव देखने को मिल जाएंगे। आपको डॉग, कैट, है ना, ह्यूमन बीइंग्स, फिश और आपको स्नेक, ये सब कई सारे आपको ऑर्गेनिज्म देखने को मिलते हैं, प्लांट, फंजाई, है ना, ये कई तरह के आपको लिविंग थिंग्स देखने को मिलती हैं। उन सारी लिविंग थिंग्स के बारे में जान पाना, उन्हें पढ़ पाना बहुत ही डिफ़िकल्ट है हमारे लिए, बहुत ही कठिन है। तो हम क्या करते हैं, उनको एक एक क्लास में डिवाइड कर देते हैं, एक एक ग्रुप में उनको डिवाइड कर देते हैं। अगर हम ऐसे ग्रुप में डिवाइड करेंगे, मान लो ये एक ग्रुप में हमने डिवाइड किया, तो इस ग्रुप के सभी लोग का कैरेक्टर सेम सेम होगा, यानी कि एक के बारे में पढ़ लें तो हमें सबके बारे में नॉलेज हो जाएगी। इसीलिए हम क्लासिफिकेशन करते हैं। हमने अलग अलग ग्रुप बना दिए हैं ताकि जब हम उस ग्रुप के बारे में पढ़ें तो बाकी सब जितने भी लोग उस ग्रुप में हैं हम उस सब के बारे में जान लें। इस तरह से पढ़ना आसान हो जाता है, इस तरह से समझना आसान हो जाता है। इसीलिए हम Biological Classification करते हैं, इसीलिए हम वर्गीकरण करते हैं सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म का, ताकि उन्हें पढ़ना, उनके बारे में समझना हमारे लिए आसान हो जाए। क्लियर? अच्छा, देखो, Biological Classification ऐसा तो नहीं है नहीं कि जैसा अभी प्रेजेंट है वैसा ही पहले भी था। कई ऑर्गेनिज्म आए, कई ऑर्गेनिज्म चले गए, है ना, और कैटेगरी भी अलग अलग, पहले कुछ साइंटिस्ट ने कुछ और कैटेगरी बनाई थी, अब हम कुछ और कैटेगरी मानते हैं। तो वन बाय वन देखेंगे कौन से साइंटिस्ट ने कौन से टाइप से क्लासिफिकेशन किया था और प्रेजेंट टाइम में हम कौन सा क्लासिफिकेशन मानते हैं। ठीक है, तो हम वो चीज़ देख लेते हैं। पहले पहले सबसे पहले अगर आपके किसी साइंटिस्ट ने क्लासिफिकेशन किया था तो वो थे आपके एरिस्टोटल, जिसे आप हिंदी में अरस्तु कहते हो।
एरिस्टोटल, जिसे आप हिंदी में अरस्तु कहते हो। इन्होंने क्या किया, इन्होंने जितने भी लिविंग थिंग्स, जितने भी जीव इस दुनिया में प्रेजेंट हैं, उसको डिवाइड कर दिया दो पार्ट में। पहली बार क्लासिफिकेशन किया था आपके एरिस्टोटल नाम के साइंटिस्ट को ने, जिसे अरस्तु कहते हैं। इन्होंने दो कैटेगरी बनाई थी, एक कैटेगरी बनाई थी प्लांट्स की और दूसरी कैटेगरी बनाई थी एनिमल्स की। ठीक है, उन्होंने कह दिया कि जो भी आपके स्थिर है, जो भी मूवमेंट नहीं करते हैं, जो चलते फिरते नहीं हैं, वो सारे क्या हैं, आपके प्लांट्स हैं, और जो भी चलते फिरते आपको दिखाई देते हैं वो क्या हैं, एनिमल्स हैं। ऐसा तो हम सभी जानते हैं। ठीक है, तो पहली बार अरस्तु ने ही क्लासिफाई किया था सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को प्लांट और एनिमल्स में। उन्होंने कहा था कि प्लांट भी आपके तीन तरह के होंगे। पहला है आपका, प्लांट भी आपके कितने तरह के होंगे, तीन तरह के होंगे। पहला है आपका हर्ब, हर्ब्स, दूसरा है श्रब्स, तीसरा है आपका ट्रीज। और एनिमल्स को उन्होंने डिवाइड किया रेड ब्लडेड और दूसरा डिवाइड किया उन्होंने वाइट ब्लडेड। पहली बात, उन्होंने सारे ऑर्गेनिजम्स को दो कैटेगरी में बांट दिया और उन दो कैटेगरी में भी फर्दर डिवीजन किए उन्होंने। ठीक है, पहली कैटेगरी जो आपकी प्लांट्स वाली कैटेगरी है, उसमें उन्होंने कहा कि प्लांट्स आपके तीन तरह के हो सकते हैं, हर्ब, श्रब या आपके ट्रीज। हर्ब मतलब छोटे छोटे से पेड़ पौधे जो आपके एकदम छोटे होते हैं, जो बहुत ज़्यादा बढ़ते नहीं हैं, जैसे जैसे आपका टमाटर का पौधा, राइट, जैसे आपका चने का पौधा, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या हैं आपकी हर्ब्स में आती हैं। ओके, जितने भी आपके छोटे छोटे पौधे हैं जैसे तुलसी, ये सारी चीज़ें आपकी हर्ब्स में आएंगी। क्लियर। नेक्स्ट अगर बात करें हम श्रब की, श्रब मतलब होता है झाड़ियाँ। झाड़ियाँ जैसे कि आपका जो गुड़हल का फूल होता है, हिबिस्कस फ्लावर जिसे आप कहते हो, वो आपके श्रब में आएगा। ये हर्ब से थोड़े बड़े होते हैं, ये करीब छः से सात फीट के हो सकते हैं। इतने बड़े प्लांट को हम कहते हैं श्रब। ठीक है, क्या कहते हैं, श्रब्स। ओके, नेक्स्ट आपका आएगा ट्रीज। ट्रीज जो बड़े बड़े आप पेड़ देखते हो ना, जैसे आम का पेड़ हो गया, पीपल का पेड़ हो गया, बैनियन ट्री हो गया, है ना, बरगद का पेड़ हो गया, और भी गुआवा ट्री हो गया, जितने भी आप बड़े बड़े पेड़ देखते हो उनको हम ट्रीज कहते हैं। ठीक है, तो हर्ब सबसे छोटे पौधे, श्रब्स झाड़ियाँ नुमा पौधे जो करीब छः से सात फीट की हाइट के होते हैं, ट्रीज जो आपके मेन एक्सिस उनका लकड़ी का बना होता है और वो बहुत बड़े बड़े भी हो सकते हैं। क्लियर। तो इन्होंने तीन कैटेगरी में प्लांट को डिवाइड किया था।
फिर आप क्या है, एरिस्टोटल एरिस्टो सॉरी एरिस्टोटल ने ही डिवाइड किया था। फिर इन्हें इन्होंने बताया था एनिमल्स के बारे में। इन्होंने कहा एनिमल्स दो तरह के हो सकते हैं, पहला रेड ब्लडेड, दूसरा वाइट ब्लडेड। यानी ऐसे एनिमल्स जिनके अंदर लाल कलर का खून प्रेजेंट है, लाल रंग का खून प्रेजेंट है, और दूसरे जिनके अंदर सफ़ेद रंग का खून प्रेजेंट है। अब आप सोच रहे होगे सफ़ेद खून किस में प्रेजेंट है, बताती हूँ। रेड खून तो हम सब में प्रेजेंट है, जितने भी आप आसपास जानवर देख रहे हो, जैसे कि cow, dog, cat, buffalo, sheep, goat, ये सारी चीज़ों में क्या प्रेजेंट है, रेड कलर का ब्लड प्रेजेंट है, हमें पता है। लेकिन अगर आप कॉकरोच को देख लो, किसी कीड़े को देख लो, अगर वो उसके अंदर देखो तो उसके अंदर वाइट कलर का ब्लड आपको नज़र आता है। अगर कभी मरा हुआ या कीड़ा वकौड़ा देखा हो तुमने, मारा भी होगा खैर, है ना, तो आ, ऐसे ऐसे ऑर्गेनिज्म में आपको कभी लाल कलर का खून नहीं दिखाई देगा, उनमें वाइट कलर का कुछ सब्सटेंस निकलता है। तो ऐसे को उन्होंने कहा कि वो लोग क्या हैं, वाइट ब्लडेड एनिमल्स हैं, ठीक है। ये ब्लडेड रहेगा, ब्लडेड मतलब वाइट खून वाले, ठीक है। तो इन्होंने इतनी कैटेगरी बताई थी। दूसरे आपके साइंटिस्ट थे लिनेयस। पहली बार तो इन्होंने क्लासिफिकेशन किया था और दूसरी बार किया था लिनेयस ने। लिनेयस एक साइंटिस्ट थे, इनका बड़ा नाम सुनोगे आप। इन्होंने बाई नोमेनक्लेचर सिस्टम दिया था। जो भी आप किसी स्पीशीज़ का दो नाम पढ़ते हो ना, वो सिस्टम इन्होंने ही दिया था। हालांकि ये फर्स्ट चैप्टर में हम पढ़ते हैं, खैर फिर भी मैं आपको एग्जाम्पल से बता देती हूँ। जैसे ह्यूमन बींग्स को हम कहते हैं होमो सेपियंस, है ना, होमो सेपियंस। ये आपको दो नाम नज़र आ रहे हैं, दो अलग अलग नाम नज़र आ रहे हैं, इसी को कहते हैं बाई नोमेनक्लेचर। बाई मतलब दो, नोमेनक्लेचर मतलब नाम। बाई नोमेनक्लेचर इन्होंने ही दिया था, ठीक है, लिनेयस ने बाई नोमेनक्लेचर दिया था। हालांकि एक्स्ट्रा पॉइंट है, आते हैं अपने मेन टॉपिक पे। इन्होंने भी जितने भी आपके ऑर्गेनिज्म है उसको डिवाइड कर दिया दो पार्ट में। पहला पार्ट था प्लांट, और इन्होंने प्लांट ना कह के उसे कहा प्लांटी, ठीक है, और एनिमल ना कह के इन्होंने कहा एनिमेलिया, एनिमेलिया। इन्होंने बस इतना सा क्लासिफिकेशन दिया था। ये लगभग सेम है एरिस्टोटल के, लेकिन उन्होंने प्लांटी और एनिमेलिया कहा था। क्लियर? तो हालांकि इन इन सब के क्लासिफिकेशन को प्रेजेंट टाइम में हम नहीं मानते हैं। अब जो हमारा क्लासिफिकेशन जो हम मानते हैं उसको देखते हैं, ठीक है, और वही क्लासिफिकेशन आपको मेनली याद रखना है। ओके, तो लास्ट वाला ये सब मैं मिटा रही हूँ, लास्ट वाला क्लासिफिकेशन हम देखते हैं जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है, जिसके बारे में हम पूरे पूरे लेक्चर में पढ़ेंगे। ओके, तो वो क्लासिफिकेशन था आपका आर एच विटेकर ने दिया था। आर एच विटेकर ये आपके एक साइंटिस्ट हैं जिस जिन्होंने क्लासिफिकेशन दिया था, और इनका क्लासिफिकेशन फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन कहलाता है। कितना? Five kingdom classification. इन्होंने पांच किंगडम दिए थे। जैसे एरिस्टोटल और लिनियस ने क्या किया, दो पार्ट में डिवाइड किया है, इन्होंने पांच पार्ट में डिवाइड किया है सारे ऑर्गेनिज्म को। वन बाय वन वो पार्ट देखते हैं और इस पूरे चैप्टर में हमें एक एक करके वो सारी चीज़ें पढ़नी है। ठीक है, तो पहले मेरे साथ नोट करो वो पांचों किंगडम कौन कौन थे। पहला किंगडम था आपका मोनेरा, दूसरा किंगडम था आपका प्रोटिस्टा, तीसरा था फंजाई, चौथा एनिमेलिया और पांचवा था आपका प्लांटी। ठीक है, तो देखो इन्होंने कहा कि पांच किंगडम टोटल होते हैं, सिर्फ प्लांट और एनिमल नहीं होते हैं, इनके अलावा तीन और जीव जीव भी होते हैं। तो इन्होंने टोटल पांच किंगडम दिया। पांच इन्होंने दिया कि पांच ऐसे किंगडम होंगे जिनमें सारे ऑर्गेनिज्म को हम डिवाइड कर सकते हैं। इन्होंने कहा कि पांच किंगडम में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला है आपका मोनेरा, दूसरा है प्रोटिस्टा, तीसरा है फंजाई, चौथा है एनिमेलिया और पांचवा है प्लांटी। ठीक है, एनिमल्स क्या होते हैं हम जानते हैं, प्लांट्स क्या होते हैं हम जानते हैं। इनको आप दूसरे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ोगे। तीसरा चैप्टर आपका प्लांटी है, चौथा चैप्टर आपका एनिमेलिया है। अभी हम दूसरा चैप्टर पढ़ रहे हैं और दूसरे चैप्टर में हम मेनली इन तीनों के बारे में बात करेंगे। ठीक है, इस चैप्टर में ये तीन के बारे में दे रखा है और आने वाले दो चैप्टर्स में आपको इन दोनों के बारे में जानने को मिलेगा। आर एच विटेकर का ही क्लासिफिकेशन हम मानते हैं और इसी के बारे में हम डिटेल में पढ़ते हैं। ठीक है, तो आपसे कोई भी पूछे कि कितने किंगडम टोटल प्रेजेंट है तो आप कहोगे पाँच। पहले वाले साइंटिस्ट का आप अब नहीं मानते हो। ठीक है, अच्छा, एक एक करके बात करते हैं इन सब की। ये दोनों तो आप नेक्स्ट आपका जो आने वाले चैप्टर्स हैं उसमें आप पढ़ोगे, पर एक मोटा मोटा आइडिया हम लगा लें आखिर इसमें है क्या। देखो, आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, नाइन्थ और इलेवेंथ में भी पढ़ा होगा कि सेल जो होते हैं, आपके पूरा शरीर सेल से मिलकर बना हुआ है, कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है। किससे मिलके? सेल से, जिसे आप हिंदी में कोशिकाएं कहते हो। ठीक है, कोशिकाएं दो तरह की होती है, एक होती है प्रोकैरियोटिक और दूसरी होती है यूकैरियोटिक।
ये चीज़ें आपने इलेवेंथ और नाइन्थ में आपने पढ़ी होंगी अच्छे से, तो मैं इसमें बहुत ज़्यादा अंतर नहीं बता रही हूँ। अगर आपको डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं इस पर भी एक लेक्चर बना दूंगी सेल्स पे। ओके, तो सेल्स दो तरह के होते हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। ठीक है, प्रोकैरियोटिक आपके प्रिमिटिव सेल्स होते हैं, प्राचीन तरह के सेल्स होते हैं, इनमें बहुत ही कम फंक्शंस प्रेजेंट होते हैं। लेकिन यूकैरियोटिक में जैसे हम लोग हैं, हम लोग यूकैरियोट्स हैं, यूकैरियोटिक सेल के बने हुए हैं, हमारे में बहुत सारे फंक्शंस प्रेजेंट हैं सेल में। ठीक है, तो इसमें कई सारे अंतर आप देखते हो, हालांकि ये दूसरे चैप्टर का पार्ट है, तो मैं बस आपको इतना याद दिला रही हूँ कि सेल्स दो तरह के होते हैं, प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक। ठीक है, तो देखो जो आपका मोनेरा है ना, मोनेरा, मोनेरा में सिर्फ और सिर्फ कौन से सेल्स आते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल वाले एनिमल्स आते हैं, प्रोकैरियोटिक वाले आते हैं, और बाकी सब में आपके कौन आते हैं, यूकैरियोटिक। तो अगर कोई आपसे सवाल पूछ ले कि ऐसा कौन सा किंगडम है जिसमें प्रोकैरियोटिक सेल प्रेजेंट है, तो आप कहोगे कि सिर्फ और सिर्फ मोनेरा ऐसा किंगडम है जिसमें आपके प्रोकैरियोटिक सेल प्रेजेंट है, और बाकी के सब में क्या प्रेजेंट है, यूकैरियोटिक टाइप का सेल प्रेजेंट है। ये सेल के प्रकार है, इनका नाम है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। ठीक है, अब अगर मैं बाकियों की बात करूं, देखो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक ये तो हमने डिवाइड कर लिया। अब जो भी आपके ऑर्गेनिजम्स हैं उसमें या तो एक सेल प्रेजेंट हो उसके पूरे शरीर में, या तो कई सारी सेल्स प्रेजेंट हो। हमारे शरीर में कई सारी सेल्स प्रेजेंट हैं, लेकिन कुछ ऐसे जीव होते हैं जिनके शरीर में एक ही सेल ही प्रेजेंट होती है। ठीक है, जैसे कि जैसे कि आपके प्रोटिस्टा। मैं इन सबको मिटा दे रही हूँ ताकि मैं आपको और अच्छे से समझा सकूँ। इसको भी मैं मिटा रही हूँ, इसको मैं और अच्छे से समझाती हूँ आपको। देखो प्रोटिस्टा की बात करें तो ये यूनिसेलुलर यूकैरियोट होते हैं। क्या होते हैं? यूनिसेलुलर यूकैरियोट, मतलब कि ऐसा यूकैरियोटिक जिसके पास सिर्फ एक सेल प्रेजेंट है। यूनि मतलब होता है एक, यूनि मतलब होता है एक, एक सेल प्रेजेंट है इसमें। और बाकी तीनों में यानी कि फंजाई, एनिमली और प्लांटी में ये दोनों हो, ये सारे होते हैं multi cellular eukaryote, multi cellular eukaryote, यानी कि इस इसमें क्या होता है, अनेक, बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, एक सेल वाले भी ऑर्गेनिज्म हो सकते हैं, बहुत सारे सेल वाले भी ऑर्गेनिज्म हो सकते हैं। ऑर्गेनिज्म मतलब जीव। ठीक है, अच्छा, तो इतने तरह से आप डिवाइड कर सकते हो अपने सारे एनिमल्स को इतने पांच किंगडम में डिवाइड कर सकते हो। पहला किंगडम में होता है प्रोकैरियोट्स, दूसरे में होते हैं आपके यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स यानी एक सेल वाले यूकैरियोट, और तीसरे, चौथे और पांचवें में होते हैं आपके मल्टी सेलुलर यूकैरियोट यानी कि अनेक सेल वाले यूकैरियोट्स। ठीक है, एक बात मैं आपको बता दूं, देखना तीन शब्द आपको बहुत परेशान कर सकते हैं। एक होता है ए सेलुलर, एक होता है यूनिसेलुलर और एक होता है मल्टी सेलुलर। ए सेलुलर और यूनिसेलुलर को गलती से लोग समझते हैं इसका मतलब है एक सेल, लेकिन नहीं नहीं बेटा, ऐसा नहीं करना। ए ए सेलुलर मतलब होता है कि उसके अंदर सेल क्या है, एब्सेंट है, मतलब कि ऐसा स्ट्रक्चर जिसमें सेल नहीं प्रेजेंट हो उसे हम कहेंगे ए सेलुलर। यूनी मतलब होता है एक, किसी किसी में एक सेल प्रेजेंट हो तो हम कहेंगे यूनिसेलुलर। मल्टी मतलब होता है कई सारे या अनेक कह सकते हो, कई सारे सेल्स प्रेजेंट हो तो आप कहोगे मल्टी सेलुलर। ये तीनों शब्द अपने दिमाग में बैठा लेना। ए सेलुलर मतलब कोई भी सेल नहीं प्रेजेंट है, यूनिसेलुलर मतलब एक सेल प्रेजेंट है, मल्टी सेलुलर मतलब कई सारी सेल प्रेजेंट है। ठीक है, तो ये आपके रहे पांचों किंगडम। अब इन पांचों किंगडम के बारे में हम डिटेल में आने वाली क्लासेस में पढ़ेंगे। ये आपका इंट्रोडक्शन था इस पूरे चैप्टर का। देखो एक और चीज़ है, R H Whitaker ने जो भी क्लासिफिकेशन दिया है, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो किसी भी कैटेगरी में नहीं आते, तो उसको हम अलग से भी पढ़ेंगे। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं सुन लो, मोनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई, और बाकी ये दोनों हम अगले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये आपका पूरा आइडिया है आपके चैप्टर का। इतनी सारी चीज़ें हम चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो कल हम स्टार्ट करेंगे अपना Monera kingdom. Okay, I hope आप सबको समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही।